आप इमाजिन करों कि यहां पर एक स्वुमिंग पूल है बड़ा सा और एक तरफ डीप पॉर्टर है एक तरफ शैलो वाटर है यहां पर स्वुमिंग पूल के साइड में तीन लोग बैठे हो है और बैठ करके अपने अंदर ही अंदर कुछ सोच रहे है जो पहला आदमी है वो सोच रहा है मनी मन कि यार यह सुमिंग करने का मन तो है मेरा बहुत अब देखो यहां पर ना सक्सेस और फेलियर की मैं आपको क्लियर कर देता हो कि वो क्या है इन तीनों का ही डिजायर है बर्निंग डिजायर है कि हमको सुमिंग करनी है तो कोई भी ऐसा काम जो आप अपने पूरे दिल से करना चाहते हैं और उस काम को कर ले तो वो क्या है सक्सेस है और अगर आप करना चाहते हैं अपने पूरे दिल स और उस काम को ना कर पाएं मरते दम तक तो वो क्या है फेलियर है सो सिंपल तो यह तीन लोग हैं यहाँ पर जो अराम से देख रहे हैं लोगों सुमिंग करते होए और पहले वाला जो बंदा है वो मनी वन सोच रहा है कि यार यह जो कर रहे हैं यह देखने में बड़ा मुश्किल सा लग रहा है पता नहीं कैसे कर पा रहे हैं इतना गहरा पानी है उपर रहे कैसे पा रहे हैं मैंने कई बार ट्राइ किया मैं नहीं रह पाता और उसका मन तो कर रहा है लेकिन उसके अंदर ही अंदर एक डर है कि अगर मैं गया और डूब गया तो क्या होगा कोई मुझे बचाएगा भी है नहीं बचाएगा चलो मेरा तो जो होगा सो होगा मेरी फैमिली का क्या होगा और उसने मरते दम तक कभी भी ट्राइ ही नहीं किय सुमिंग कर तो यह रास्ता कहा जा रहा है गैरेंटीड फेलियर की तरफ जा रहा है इसकी शुरुवात कहा hele में होती है इसकी जड़काह है कि शुमिंग करना मुशिकल है कही ना कही उसके दिमांग में चीज़ बैठी हुरी है तब ही सारे के सारे डर है ना तो उसके दिमाग में वह चीज बैठी हुई और मुश्किल धीर धीर नामुम्किन बन गया मुश्किल की हजार वज़े उसके सामने आ गई और उस दर की वज़े से वो बंदा पैरलाइस हो गया उसकी हिम्मत ही नहीं हो रही एक्षिन लेने की दूसरा वहाँ पर जो है यह बड़ा इंट्रस्टिंग करेक्टर है उसने देखा वहाँ पर लोगो को सुमिंग करते हुए और देख करके हो मनी मन सोच रहा है इसमें क्या बड़ी बात है गहरे में देख रहा है लोगो सुमिंग करते हो इसको सुमिंग आती नहीं है करना ह है डिजायर है लेकिन देख करके बोल के रहा है इसमें किया बड़ी वाद है आतपहरी तो हिलाने है इनसे अच्छा तो मैं कर लूँगा जैसे आप लोग के साथ भी कई वर हुआ होगा कि अपने दोस्तों के साथ में बैट करें क्रिकेट मैच देख रहे हैं और एक बंदा अ हो गई और सामने से आपका एक गुलू मुलू से दोस्त बोल रहा है यार यह क्या खेल रहे है इससे बड़ी तो मैं खेल लूँगा होता है है तो वही वह उसके साथ में कि उसने देखा और देख करके उसने अपने दिमाग में बोला यह क्या है संदीप महिश्वरी बोलता तो मरा या अगर किसी की नजर पढ़ गई तो इसको उठा करके बाहर रखेंगे अब पूछेंगे बाई क्या हुआ था क्या प्रॉब्लम है क्या चाहिए क्यों किया यह सब और यह भी रास्ता guaranteed failure की तरफ जा रहा है क्योंकि जल्दी बाजी में बिना सोचे समझे बिना एक काम को सीखे कि करना कैसे है हम सीधा जा करके गहरे पानी में चलांग लगा देते हैं कि दो extreme situations हैं एक तरफ तो हमारे दिमाग में डर बैठा हुआ है एक तरफ इतनी जल्दी बाजी है कि बिना सोचे समझा में एकदम से चलांग लगा रहे हैं यहां पर भी मरें ही मरें क्योंकि अगर बंदा बच भी गया उसको किसी ने बचा भी लिया तो जिंदगी भर के ल हुआ तो यहां भी ना हुझे वो डर हमेशा के लिए उसको अंदर यंदर खाता रहेगा तो यह दोनों रास्ते कहां जा रहे हैं फेलियर की तरह हो इन दोनों के बीच में इन तो extreme situations के बीच में एक सिंपल सा रास्ता जा रहा है जो success की तरफ जा रहा है मतलब कि जो तीसरा रड़का बैठा उसने क्या किया उसने देखा वहां पे लोगों को सुमिंग करते हैं ना तो वो डरा उसने का कि यार जब यह लोग कर सकते हैं जो बिल्कुल देखने मेरे जैसे हैं इनकी भी दो आखे हैं दो आत हैं दो पैर हैं सुमिंग कर रहे हैं तो मैं क्यों नहीं कर सकता मैं भी कर सकता हूं लेकिन सीधा जा करके उसने छलांग नहीं लगाई गहरे पानी में उसने जा करके उन लोगों से पूछा जो सुमिंग जानते हैं उनसे समझा कि सुमिंग आपने कहां से सीखी थी कैसे शुरुआत करी थी उन लोगों ने इशारा किया कि अभी हम यहा खॐसलारा किया जा रहा है करता जा रहा है करता जा रहा है और यहां पर उस शैलोवाटर में उस बंदे के लिए कोई dad धीरे धीरे ट्राइ करता रहा करता रहा उसको swimming आ गई अभी भी डीफ वाटर में जा करके सीधा सेंटर में नहीं गया हो तो कि उसको पता है कि अगर मेरी टक्कर हुई तो डूबा तो कोई बचाने वाला भी नहीं होगा है अब उसको आ गई हैज मिडि अब उसके लिए swimming करना जो पूरी दुनिया के हुआ है डर है उसके लिए क्या है औहान है ऐसान है खेल है पट्चों का कैल है कि पालते हैं किसी को मुश्किल लगता है नहीं लगता यह सो possess जिसको नहीं आता उसके लिए बहुत बड़ा हुआ है कि भाई कैसे करूं क्या करूं ये लोग कैसे कर पा रहे हैं मेरे से तो होता ही नहीं है ना बड़ी कोशिश करता हूं ऐसे सी चीज़े आती है मैं तो अब वो घहरे पानी में सुमिंग कर रहा है तरह तरह से और अपने यहां से निकल करके बड़ी और गहरी नदी में सुमिंग कर सकता है येस और नो येस अगर उचाहे तो कर सकता है क्योंकि अब वो सुमिंग सीख चुका है जो दुनिया के लिए देखने में नेक्स्टू इंपॉसिबल है क्योंकि उसने इतनी प्राक्टिस करी है हमाँ पर उसके लिए नदी में सुमिंग करना कोई बड़ी बात नहीं है चाहे लहरों के साथ तेरना हो चाहे लहरों को चीरते हुए आगे बढ़ना हो उसके लिए कुछ भी बड़ा नहीं है अब प्रॉब्लम क्या है देखो कितना मज़िदार है कि ये सारी बाते हम सब को पता है हम सब को पता है क्योंकि हमने कोई भी स्पोर्ट्स खेलना सीखा है तो बिल्कुल ऐसे ही सीखा है सुमिंग किसी ने भी सीखी है सब ने यही किया है वह एक एक जामपल मैंने दिया था कि उसने जा करके चलांग लगा दी कोई चलांग लगाता है क्या सुमिंग सीखने के पुछ में हमको यह बाते याद रहती हैं, रियल लाइफ सिचुएशन में आ करके हम इन सब बतों को बोल जाते हैं. और जाने अंजाने ऐसे ट्रैक पर निकल जाते हैं, जो गैरेंटीड फेलियर की तरफ जा रहा है, जिसको हम देख ही नहीं पाते हैं, और जब तक देखते हैं, तब तक बहुत देर हो चुकी होती है, तब तक या तो डूप चुकी होते हैं, या फिर खेल खात्म हो चुका होते हैं. इसका मैं आपको एक रियल लाइफ एक्जामपल देता हूँ, जो अभी पढ़ाई कर रहे हैं, मतलब कि स्टूडेंट्स हैं, या तो स्कूल में, या कॉलेज में, या जॉब कर रहे हैं, पूरा सुन लो, या जॉब कर रहे हैं, और आगे जाकर के अपना खुद का बिजनस करना चाहते हैं, और सिर्फ चाहते नहीं है उनका बर्णिंग डिजायर है कि मुझे हर हालत में अपना बिजनस करना है एक ना एक बार ट्राय जरूर करना है कितने लोग हैं बहुत सारे लोग हैं एक सच बात बताओं आप लोगों को सुनने में थोड़ी सी कड़ी लगेगी लेकिन सच है क्यो सब्सक्राइब करना है कि आप में से जितने भी लोगों ने अभी अपना हाथ उपर किया है 90% से ज्यादा लोग गैरेंटीड फेल होने वाले है गैरेंटीड फेल होने वाले सोचो किसी को लग रहा है एक को भी लग रहा है कि मैं फेल होंगा अगर लगता तो हाथ यूपर क्यों करता है वो डिजायर उखता ही क्यों उसके अंदर अच्छा आपको लग रहा है और आप फिर भी करोगे यह बार दबंग थरी सबको लग रहा है कि हम सक्सेस्पुल होंगे हम तैयर पाएंगे लेकिन ढूप जाएंगे क्यों वजे क्या है और बताओं किस तरह से फेल होंगे आप में इसे जिन्हों ने भी हाथ उपर किया था आदे से ज्यादा लोग ऐसे होंगे और ऐसी बहुत सारी रिसेर्चिस हो चुकी है जिसके बेस पर मैं यह बात कर रहा हूं कोई theoretical बात नहीं है प्राक्टिकल है आद आपके वो फेल हो जाएगे इसलिए नहीं कि उन्होंने किया और फेल हो गए इसलिए कि उन्होंने कभी ट्राइए नहीं वो डिजायर उनके अंदर ही चला गया बाकी के जो 50% लोग बचे उसमें से भी 80% से ज्यादा लोग फेल हो जाएंगे क्योंकि अब इसको ध्यान से समयना क्योंकि वो बिंबा सीखे कि बिजनोस क्या है बिना समझे कि बिजनोस क्या है बिना लर्णिंग पर फोकस किये earning को ध्यान में रख करके बड़ा से बड़ा step उठाएंगे और बुरी तरीके से खेलोगे मालब सीधी उस घहरे पानी में जा करके छलांग लगाएंगे guaranteed और अपने आज पास में अगर आप देखोगे तो आपको ऐसे लाखो लोग नजर आ जाएंगे जो यही गलती बार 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 कर रहे है मैं आपको practically बताता हूँ किस तरीके से मुझे पता नहीं कितने लोग ऐसे मिल चुके हैं जो जब भी कभी मैं कहीं किसी functions में जाता हूँ या Q&A sessions होते हैं अलग अलग जगे पर लोग मिलते हैं तो लोग जातर अपनी कहानी सुनाते हैं कि भाई देखो मेरा यह dream था यह business करने का और मैंने अपनी सारी सारी savings जो भी मैंने जॉब में से खमाई थी वो सारी ले आपकर उस business में लगा दी हुई कहता है मैंने लोग लिया कोई कहता है मैंने लोगों से सब savings मानिया निया आई इडिन और भी बढ़िया था मुझे लग भी रहा था मैं कर दोऊगा लेकंव लेकिन कर नहीं पाया ना बुरी तरह से फैल हो गया अब मैं क्या करूं बता हूं प्रहले आप मुझे यह बताओ कि आपने बिजनस करना सिंपल सा क्वेशन है कि आपने बिजनस करना कहां से सीखा जो मैंने swimming का example आपको दिया था उसने जा करके छलांग लगा दिया और वो डूब गया तो उससे बंदा क्या पूछेगा कि बगे सुनिंग करनी आती थी या नहीं नहीं आती थी तो क्यों कूदा तो मैं लोगों से पूछता हूं मैंने का business करना कहां से सीखा कई छोटे लेवल पर प्रैक्टिस करी बिजन्स करने की सीथा जा करके दसलाग रुपे लगा दिया बीसलाग रुपे लगा दिया क्योंकि आइडिया अच्छा है क्या मतलब है कहीं से समझा किसी ने आपको गाइड किया कोई बंदा जो सक्सेस्फुल किसके साथ डिसकस किया वाई किससे सीखा ये तो बता दे कहां से सीखा कैसे सीखा किसी के पास कोई जवाप नहीं होता है टूंट है एडव ने बाव और वो घूम फिर आयते हैं या लेकिन आइडिया तो ऐसा था मेरा प्लान तो ऐसा था वह सब तो ठीक है मुझे समझ आ एक बता भाई सीखा कहाँ से बिलकुल ऐसा है जैसे कि आपको छe you know I can करो आपको 친 नहीं गेलना आता आपको यह नहीं पता कि जो हाती है वो सीधी चाल चलता है जो लेंडेडी चल चलता है आप हाती को टेड़ा चला रहे हो, उट को सीधा चला रहे हो और जगा करके एकडि difाड ऐन है ऐसे क्यैनी जो sickness क्डिरी में बैट गए। प्ता नहीं जैस है क्या व्सको लग रहा है कि उसको आदूँगा और वहाँ कर आपका मजाग बन रहे है। लोग हस रहे हैं कि ईया रहा है, किसे ऐस बिख कर रहा है, हाँ के रहा है प्रोड़क्स बिख जाएंगा, बिख जाए गाएंगा, क्यों मार्केटिंग प्लान ही नहीं है, कुछ है यह नहीं, कैसे बिख जाएगा, कहां से आये involved, ढ़ा से स्कांटेद जाएंगे helang में से और उसने अपना पूरा केस बताया, मेरे जो अंकल है, मतलब कि उसके पापा, उन्होंने बताया था कि किस तरीके से इसको बिजनस में लॉसेज हुए, अंकल ने कैसे अपनी कमाई उसमें बिजनस में लगाई, क्या क्या हुआ, तो मैं बैठा रहा एक गंडे तक सुनता रहा साराम से बैठे, मैं अपना दोसा खा रहा था, मैं बोलता रहा, बोलता रहा, बोलता रहा, तो अपनी बड़ास निकाल ले, भया मैंने ये किया, भया मैंने वो किया, भया मेरा ये प्लान था, भया मेरा वो प्लान था, ये ता, वो था, वो था, सारा कुछ जब्स में खतम मैं उसको बढ़ा तो तो कहता मैंने Business Studies पढ़ी है Economics पढ़ी है Accounts पढ़ी है तुने पढ़ी है Business Studies 11th class में पढ़ी है किदा हां पढ़ी है मैंने का एक Business की definition थी करीबन 10 लाइन की जो तुन्हें उस टाइम पर रट्टा मारा होगा तिरको याद होगी सुना मुझे याद है कि क्या है बिजनस तो को डेफिनेशन तक याद नहीं है तो मैं भाई रट्टा लगाने की बात नहीं कर रहा हूं मैं सीखने की बात कर रहा हूं और यह दोनों चीज़े एक दूसरे से अपॉजेट हैं तुनों चीजों का आपस में दूर दूर तक कोई connection नहीं है कॉलिज की बुक्स की बात कर रहा हूं मैं हमेशा कहता हो ना कि earning हमेशा future में है learning हमेशा present moment पे है learning पे फोकस करना है earning पे नहीं अब यह learning क्या है इसमें तीन सिंपल से स्टेप से सबसे पहला स्टेप है observation simple observation clear है कि अगर आपको कुछ भी सीखना है तो पहले आपको observe करना होगा उन लोगों को जो उस काम को कर रहे हैं जो आप करना चाहते हो simple जब तक आप observe ही नहीं करोगे for example आप लोग यहां पर बैठे होए हैं और मुझे सुन रहे हैं ऐसा मुझे लग रहा है क्योंकि मुझे नहीं पता आप मेंसे कितने लोग अपने माइंड में कुछ और सोच रहे हैं माइं में कुछ और ही बोल रहे हैं मतलब कि अगर आप मुझे से कुछ भी सीखना चाहते हो तो आपको क्या करना होगा आपको मुझे observe करना होगा मुझे सुनना होगा लिसन करना होगा और हमारी आदत क्या है इससे बिल्कुल अलग है कि सामने से कुछ बोल रहा होता है अपने माइंड में कुछ ही कुछ सोच रहे होते हैं मला हमारी observation powers इतनी strong नहीं है अगर इस listen word को आप ध्यान से देखोगे तो यह निकला है silent word से कि एसाई एल उसको उल्टा कर दो बन गया एलाई एस जो एंड में आ रहा है इंटी उसको आप गुमा दो उसको कर दो टी एन क्या बन गया लिसन तो अब तब तक नहीं सुन सकते जब तक कि आपका माइंड पूरी तरीके से silent ना हो सुसंपल एज सुनबसेशन करने के लिए क्या करना होगा किसी भी चीज कुझ आगर करना सीखना है तो kरिकेट क्लना सीखना है तो क्या करना होगा या extra door रे क्रिकेट खेलना है तो extraordinary krikheter is को observe करना होगा बिजनस करना है तो business चो लोग कर रहे हैं जो लोग successful हैं, जो लोग fail हो रहे हैं, उन दोनों को observe करना होगा, दोनों से सीखना होगा, और फिर business को करना होगा, simple, तो पहला step क्या है, observation, उसके बाद में next step क्या है, understanding, कि जो observe किया, उसको समझना भी पड़ेगा भाई, कि क्या observe किया, कि अगर business करना है, तो दोनों तरह के लोगों को observe किया, जो successful हैं और जो failures हैं, पारीकी से observe किया, किस चीज़ को observe किया, उनके actions को observe किया, कि वो क्या करते हैं, जो successful लोग हैं, किस तरीके से काम करते हैं, वो किस तरह से बोलते हैं, और उनके thoughts को observe किया, कि वो किस तरह से सोचते है उनका इस दुनिया को देखने का नजरिया किस तरह से अलग है उन लोगों से जो फेल हो रहे हैं क्या फ़र्ख है नो के नजरिये में फर्क होता है यस और उसको आपने अब्सर्व किया अब कैसे करोगे जो भी लोग successful हो सिस्वी फीट में आप काम करना चाहते हो उसमें आप autobiographies को पढ़ना है उनकी videos को देखना है उनको बड़े ध्यान से observe करना है जब आप observe करोगे उसके बाद में understanding का level आता है आपको समझना है कि इसमें से जो भी ये सही कर रहे हैं उसमें से क्या है जो आज आप अपनी situation में apply कर सकते हो जरूरी नहीं हो सब कुछ जो आज कर रहे है वो सब आप आज अपनी situation में apply कर पाओ जैसे ही आपको ये बात समझ आई अब आता है तीसरा step कि आपको उसको अपनी life में apply करना है छोटे से छोटे level मतलब कि उसकी practice करनी है अगर हम apply ही ना करें practice ही ना करें तो क्या होगा कोई फाइदा नहीं है सुनते रहे सुनते रहे को मतलब कि अगर मेरे सेशन आप देख रहे हो इसमें हजार बाते में करने वाला हूँ इसमें से अगर आपने दो बाते भी practice कर ली तो बहुत है कुछ बदलेगा ना थोड़ा सा ग्रोप कर गए ना आपने प्रैक्टिस किया मतलब कि जो भी आपने सीखा जो भी आपने समझा उसको आपने प्रैक्टिस किया और जैसे ही आप प्रैक्टिस करते हो तो आपको दो तरह के experiences होते हैं या तो अच्छी experiences या बुरे experiences और इन दोनों experiences से जब आप कुछ सीखते हो उसको बोलते हैं learning यह है लर्णिंग की पूरी foundation क्या है जिसकी मैं बात कर रहा हूं observation कि अगर आपका माइंड जिसको आप presence of mind भी बोल सकते हो presence of mind कि जब आपको सीख रहे हो तो आपका माइंड पुरी दुनिया से हट करके उस जगह पर आजाएं आपकी concentration पूरी तरह से उस जगह पर हो, आपका ध्यान सिर्फ और सिर्फ उस जगे पर हो, जिसको आप देख रहे हो, जिसको आप सुन रहे हो, आपका सारा ध्यान वहाँ होना चाहिए, और स्कूल में क्या हो रहा है, कुछ अलग हो रहा है, मैं आपको अपना एक्जामपल देता हूँ, कोई जनरल स्टेटमे और यह सब बच्चों को मेरे टाइम में ऐसा नहीं था मतलब खुब अच्छे से पिटाई होगी है और मज़े की बात यह है कि मैं ना तो कोई शरारत करता था ना कोई लड़ाई जगड़ा करता था होमवक भी अपना टाइम पर करता था मतलब स्कूल में कोई गलत काम नहीं करता था फिर भी बिटाई होती थी मेरी सिर्फ एक प्रॉब्लम थी सिर्फ एक कि जब भी कोई बोरिंग क्लास चल रही होती थी तो मुझे अबासी आज़ती थी कि टीचर कुछ पढ़ा रही है देखा मेरे को बासी ले तो बुलाया यह रोज का था कई के टीचर थी वो थोड़ी चे दयालू थी तो वो सिरफ कान खीचती थी कोई पीछे से मारती थी कोई भार लेया करके घड़ा करती थी तो ऐसी चीज़े बहुत होई है मेरे साथ में तो दीरे-दीरे मैंने क्या सीखा अपने इस experience से कि अगर पिटाई से बचना है तो वो ही करो जो बाकी के बच्चे कर रहे हैं मालब कि ढूंग करो उस टीचर को सुनेगा और वो कब हो सकता है मालब उस टीचर को ये नहीं लगना चाहिए कि आप बोर हो रहे हो ये नहीं लगना चाहिए उबासी नहीं आने चाहिए तो फिर मैंने क्या तरीका निकाला उसका कि टीचर बढ़ा रही होती थी मैं हां हां कर रहा होता था और माइंड में कुछ और सोच रहा होता था कहीं और अपने ध्यान को ले गया मतला टीचर बढ़ा रही है टीचर खुश है कि अरे वाई है तुम्हें को सुन रहा है उसको क्या पता कि मैं क्या सोच रहा हूँ वहासी आना बन वाइंड में कुछ मज़दार्ची चीज़ चल रही है स्पोर्ट के बारे में सोच रहा हूं टीचर अपना बोले जारी है सामने से यह हो रहा है तो अल्टीमेटली में क्या सीख रहा था स्कूल में किस तरीके से अपने माइंड को उस जगे से हटा करके जहां से आपको सीखना चाहिए कहीं और लेकर जाना इमाजिनेशन की दुनिया में जाना है यह हो रहा था तो से सीखा वो मैंने सीखा स्पोर्ट से आई स्ट्रॉंगली बिलीव था स्पोर्ट्स इस बेस्टीचर इंड होल वर्ल्ट उस अच्छा कोई टीचर नहीं है और यहां पर एक छोटा सा कंफेशन है मैं कहीं पर भी यह नहीं कह रहा कि जो एडूकेशन है वो इंपॉर्टन न चैनि लेकिन जिंद्की जीने से इसका दूर दूर तक कोई कनेक्शन नहीं है जिन्द की जीने के लिए जिन्दिगी को समझना इंपॉर्टन है एक लर्निंग ऐटीट्यूड होना इंपॉर्टन है आप मैं से कितने लोगों ने स्टीव जॉब्स की स्टैनफॉर्ड कमेंस strongly recommend you कि एक बार आप जागर के YouTube पे वो जरूर देखें तो अपनी उस स्पीच में वैसे तो उन्हों ने बहुत सारी बाते गई और सारी ही कमाल की थी लेकिन एक बात उन्हों ने कही हो थी connecting the dots के बारे में कि dots को अगर आपको connect करना है dots क्या है आपके life की छोटे छोटे experiences है जो जब हो रहे होते हैं तब उसकी कोई importance नहीं होती आज आपकी life में ऐसी बहुत सारी चीजे हो रहे होंगी आपको लग रहा होगा यार मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है चाहे कुछ अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है लेकिन आगे जाकर के जब आप देखते हैं तो आपको समझ आ जाता है कि अच्छा हुआ हुआ हो नहीं हुआ होता तो आज मैं इस लेव औरुकित है बात करें उन्होंने ये कहा कि आप कभी भी अपने इन experience को इन दॉट को फिचर में देख करके रिख कर सकते हैं मतलब आगे देख करके इन डॉर्ट कु कर रिह नहीं सकते क्योंकि आपको पता नहीं कि यह जो हो रहा है इसकी वज़े से फ्यूचर में क्या होने वाला है लेकिन जब आप लाइफ में आगे बढ़ जाते हो और फिर आप पीछे पलट करके देखते हो तो एक-एक करके सारे डॉट्स जुड़ जाते हैं कोई भी चीज बेकार के लिए नहीं होती हर चीज के पीछे कोई ना कोई बज़े होती है हम इस समय नहीं देख सकते बाद में समझ आ जाता है तो इसी तरह से जैसे उन्हों ने ये बात कही मैं भी अगर आज पीछे मुड़ करके देखता हूँ और अपने उन डॉट्स को कनेक करता हूँ तो मुझे बिल्कुल क्लियर नजर आ रहा है कि आज मैं जो कुछ भी हूँ उसकी फाउंडेशन क्या है उसकी नीव क्या है ऐसा भूत सवार हुआ करीमन साथ याठ साल के लिए तब मेरी एज होगी करीमन 7-8 यह उसके बाद में करीमन 14-15 साल की एज तक मैं डेली मिनिमूम 2-3 घंटे चेस खेलता था कभी अपने फादर के साथ कभी अपने फ्रेंड्स के साथ में और पागलों की तरह खेलते थे हूं मतलब कि क्या कर रहे हैं कि अगर शाम को खेलना शुरू किया तीन घंटे हो गए और चेस की गेम बीच में अटकी हुई है अब लड़ते रहो तो क्या करते थे कि रात को 9 बज गए उदर से मम्मी की डाट आनी शुरू हो गई कि बेटा सोजा कल स्कूल जाना है यह हो है उदर से डाट पड़ रही है तो बड़े ध्यान से हम उस चेस को गेम को उठाते थे और लेया करके एक जगे पे रखते थे औ अगले दिन स्कूल से आने के बाद में चार बजे वापस से उसी लेवल से वापस से गेम शुरू उस टाइम पे जो चेस खेल रहा था देखा जाए तो क्या है उसकी क्या इंपोर्टेंस है आज की डेट में हमारी सोसाइटी में इंपोर्टेंस किस चीज़ की है किस बिल जाए आया एम में एड्मिशन बिल जाए आप पढ़ाई में टॉप कर जाओ आप ये कर जाओ वो कर जाओ आप किसी को बोलो कि बैया अपने बच्चे को जा करके चैस खिलाओ उसकी जिंदकी बदल जाएगी लोग हसेंगे उन्हें क्या बोल रहा है पागल है क्या ले क्या हुआ कि यहां पर ध्यान रुपता था कुछ अच्छे थे कुछ अच्छी क्लासिस भी थी तो उसके बाद में क्या हुआ कि यहां पर चैस खेलते खेलते बाई डिफॉर्ट एफट लेस्ली खेल खेल में ऑब्जवेशन पावर्स अपने आपी बढ़ दें मला आप नह दूसरा ऑप्शन ही नहीं है यह नहीं हो सकता कि आप सामने किसी के साथ में खेल रहे हो और माइंड में कुछ और सोच रहे हो नाट पॉसिबल तो उससे क्या हुआ ऑब्जवेशन पावर्स भड़ी दूसरी चीज क्या भड़ी चैसे कैसी गेम है जिसके अंदर बोद दी स Sides of our brain मतलब कि राइड ब्रेट इस वर ईस लेट ब्रेन तोनों को काम पूरे तरीके से होता है दो के जो क्रीटिब थिंकिंग है और जो भड़ गई कि रोनों के बीच में balance create हो गया और business में और chess में ज्यादा फर्क नहीं है मैं हमेशा कहता हूँ यह बात ज्यादा फर्क नहीं है मतलब कि जो intuition है वो बढ़ गई कि क्या करूं अगला जो strategy है वो भी बढ़ गई वो powers भी बढ़ गई concentration powers बढ़ गई observation powers बढ़ गई धियान को एक जगे पर effortlessly रोकना आ गया तो यहां से यह मेरी foundation है पुवी के लोरी और बिना अपनी observation powers के उपर काम किये जिसको आप mind बोल सकते हो बिना अपने mind को एक जगे पर टिकाए आप कोई भी काम करने निकल जाओगे आप ज्यादा देर तक नहीं जाओगे बॉस एक काम करोगे एक फेलियर आया फिर हिल जाओगे कोई problem आई फिर घबरा जाओगे कोई अपने mind को पूरी तरह से एक जगे पर रखना है और बड़ी से बड़ी मुश्किल आ रही हो इसको बिना डर के फेस करना है यह चीज़े कहां से आएंगी जब तक body mind और सोल इन तीनों का integration नहीं होगा कि तीनों एक साथ काम नहीं करेंगे आज जो हो रहा है हमारी सोसाइटी के इंदर के physical activity धीरे-धीरे बंद होती जा रही है टीवी, इंटरनेट, computer, mobile खेलना धीरे-धीरे कम होता चला जा रहा है इससे होगा क्या कि लाइफ में अगर कभी इन बच्चों को physically exertion वाला कोई काम करना पड़ गया क्या यह कर पाएंगे नहीं कर भाएंगे महला मेरी life की एक ऐसी stage थी जब दिन में minimum मैं 16 से 17 गंटे काम करता था जब नया नया photography का course किया था निकला हुआ हूँ, 6 बजे घर से निकल गया, रात को 12 बजे घर में गुसरा हूँ, 10 बजे घर में गुसरा हूँ, 11 बजे घर में गुसरा हूँ, लगा ह चार के लोगा camera उठाया हुआ है, कभी यहां, कभी वहां, कोई धगान नहीं, अब यह कह सकते हो कि दर्दे थी, धगान नहीं थी, क्योंकि आदत थी भाई, आदत थी, उस चीज की practice already मैं बच्पन में अंजाने में कर चुका था, 1000 बार, cricket के हमारे matches होते थे, आप में से कित सुबह 6 बजे हम निकलते थे match खेल ले के लिए, सुबह 6 बजे match होता था, जैसे हमारा एक block है, बूसरा block है, दो block से बीच में match हो रहा है, match खतम हो गया, 9-10 बजे के करीब, उसमें से सिर्फ 10 बजे के करीब 8 लोग रहे गए, उनको भी मैं जबरदस्ती रोक लेता था, मैं हो हैं और खेल रहे हैं, बड़े ground में, सिर्फ 8 लोग, मतलब 4-4 लोग की team बनी होई, उसके बाद में करीबं 1.5 बजे हैं, और आप imagine कर सकते हो कि क्या situation होगी, यह मैं बात कर रहो हमी summer vacations की, और डेली में, मे जून के महीने में कितनी गर्मी होती है, वो आप समझ सकते हो, यह temperature है, 45 degrees और हम खेल रहे हैं, उसके बाद में डेड़ बजे के करीब-करीब में, अल्मोस सब चले आते थे, कोई टिकने को तयार ही नहीं होता है, तो मैं बड़ी कोशिश करता है, मैं का आप रुक तो सही, थोड़ा और खेलते हैं और जहां से भी कुछ आ रहा है खाने क करीब, सब चले आते थे, कोई नहीं बचता था, तब मैं जवर्दस्ती एक अपने दूर के दोस्त को, दूर का वर्ड यूज करूँ और क्योंकि ज्यादा पास का दोस्त नहीं था, दूर का था, किसी दूसरे ब्लॉक का था, उसका असली नाम मुझे अभी भी याद नहीं मतला वो, तो हम दोनों अकेले हैं पूरे पार्क में, इमाजिन करो क्या सिच्वेशन होगी, कितनी धूप होगी उस टाइम पे, मे जून के महिने में, और बड़ा ग्राउंड है, को छोटी जगे में नहीं खेलना था, उमको यह नहीं है कि घर में जाकर के वरेंटे में खे होते थे, बंटा की शर्त, बंटा एक होती है न, कांच की बोतल, मतला उसमें कंचा होता है, उस टाइम पे 2-2 रुपेगी आती थी, तो हम शर्त लगाते थे, 6-6 ओबर का मैच होता था मेरा और चड़ीगा, जिसमें मुझे पता था कि मैं हारूंगा, उसको पता था कि वो फिर भी मैं खेलता था, मैं कहता है, तो 2-2 रुपे में, तीन घंटे खेलने को मिल रहा है, क्या पराइगी है, तो उधर से उस 2 रुपे की बंटा की वाईसे वो खुश क्योंकि उससे एज में बड़ा सा में अच्छा खेलता था, उधर से वो खुश, इधर से मैं खुश, मुझे खेलने को मिल रहा है, मुझे learning मिल गई, उसको earning मिल गई, दोनों को अपना-पना काम हो गया, ना, deal complete, simple, फिर उसके बाद मैं आपने क्या किया, अब हम खेल रहे हैं, मैं बैटिंग कर रहा हूं, वो बालिंग कर रहा है, अब पुरा पसीने, बीगे बड़े हैं, क्य आपने कामाल की, वो बालिंग भी आइसे हैं, इस पिन कर आ रहे हैं, पेसर, फुल पेस, वो बालिंग कर रहा है, वो बालिंग कर रहा है, उसने डाली वाइड बॉल, अब ग्राउंड में पीछे दूर दूर तक कोई नहीं, तो रूल क्या था हमारे इस गेम का, रूल ये था कि अगर विकेट के पीछे जाएगी, तो बैट्समें जाकर बॉल लेकर आएगा, और अगर विकेट के उस तरफ जाएगी, तो वो बॉलर जाएगा, बॉल लेकर तो अगर मैने मारा, तो मैं कोशिश करता तो उसकी नहीं बढ़े, वाइड भी जारी होतीते तो ले भाई, जातू अब भाग, तो एक 6 ओवर का मैच हमारा कम से कम 3-4 घंटे चलता था, कम से कम, तो कभी मैं वहाँ भाग रहा हूँ, कभी वह भाग रहा हूँ, ला रहा हूँ यार, बॉल ला रहा हूँ, कोई बात नहीं, बॉल अब भाग रहा है, कभी वह उधर भाग रहा हूँ, फिर भालिंग आगे उसकी बैटिंग आगे, तो ये हमारी गेम होती लीए, तो इस खेल का क्या फाइदा हुआ, इस जुनून का क्या फाइदा हुआ, कि भाई, आज भी मेरी लाइफ में, ये एक्स्पिरेंस ये सब मेमरी में पड़े होए हैं, मेरी बोडी की जो मेमरी है, मेरे माइंड की जो मेमरी है, उसमें सब फीडिड है, आज आप मुझे काहों, non-stop 16 गंडे तक daily काम करना है बिना थके, बिना रुके और एक ऐसा काम जो बिल्कुल boring है मैं वो भी कर लूँगा वो भी कर लूँगा interesting की तो आप बात ही छोड़ दो मैं interesting की तो बात ही नहीं कर रहा है मैं कर रहा हूँ, बिल्कुल boring काम क्यों हो पा रहा है यह चीज है observation powers learning attitude सीख लूँगा ना boring है तो क्या हूँ, interesting बना लूँगा ना टिक जाऊँगा ना मैं यह सोच लूँगा कि मैं अपनी observation powers को बढ़ाने की learning चल रही है अगर boring जगे पर हमको अपने mind को टिकाना आ गया तो interesting जगे पर टिकाना तो खेल है रहाई एक बार आपको learning attitude बन गया तो पैसे का क्या है जितना मर्दी कमान हो, कोई रोक सकता है आपको, अगर आप किसी भी field में excellence को achieve कर चुके हो, business में एक excellence को achieve कर चुके हो, आप कोई भी business कर लो ना अब तक मैंने जो कुछ भी कहा, अगर उसको sum up करना हो, तो वो ये है कि जिन्दगी में तीन रास्ते हैं, और इन तीन रास्तों में से आप किस रास्ते पर चलोगे, वो choice सिर्फ आपकी है, वो decision आपके लिए, आपके सिवा और कोई नहीं ले सकता पहला रास्ता, जो guaranteed failure की तरफ जा रहा है, वो है डर का रास्ता failure का डर बढ़ा खतरनाक रास्ता है अब बहुत लोग इस रास्ते पर चल रहे हैं, कुछ नहीं है वहाँ failure ही failure है, जीते जी मर जाओगे, जो करना चाहते हो, अगर वो ही नहीं किया तो क्या फाइदा इस जिंदगी का सिर्फ जिंदगी कटेगी, जी नहीं पाओगी ये एक रास्ता है, चूस करना है आपकी choice है एक दूसरा extreme है लालत का रास्ता कि फटा फट से get rich quick कि फटा फट से earning आजाए कहीं से भी, सीखना ना पड़े ये क्या boring काम बता रहे हो सीखना पड़ेगा, अरे भाई इसमें तो बहुत साल लग जाएंगे फटा फट से छे महीने मैं किसी कंपनी में जा कर कि पैसा लगा हूं पचास जार, छे महीने बाद एक लाक रुपे मिल जाए ये मिल जाए, वो मिल जाए, अरे मुझे ये नहीं मिला, मुझे वो नहीं मिला ये एक रास्ता है इसको बोलते हैं focus on earning लालाज का रास्ता इन दोनों extremes के बीच में एक simple सा रास्ता है जो guaranteed success की तरफ जा रहा है वो है learning का रास्ता सीखने का रास्ता खेल का रास्ता खिलारी बनने का रास्ता विखारी बनने का नहीं विखारी बनने का नहीं ये मिल जाए, वो मिल जाए अरे मिलेगा भाई, इतना मिलेगा जितना आप सपने में भी नहीं सोच सकते खिलारी तो बनो अपने फील्ड के पक्के खिलारी तो बनो और होगा क्या कि जैसे ही आप इस रास्ते पर चलोगे चलते चलते आपको पता भी नहीं लगेगा और सच बता रहा हूँ पता भी नहीं लगेगा कि कब आप एक नॉमल बींग से सूपर हुमन बन जाओ अधा भी नहीं लगेगा कि मैजीशन बन जाओगे जादूगर दुनिया के लिए जो एक जादू के जैसा होगा आपके लिए खेल होगा के जयां से देखो अपने आज-पास में जो भी लोग जिस भी फील्ड में सकसेस्फुल है वो क्या कर रहे हैं क्या वो जादू नहीं है जादू है यह रहमान का मिजिक सुनो कई पर हूआ है आप लोगे साथ में मुजिक सुन रहे हो सुनता सुनता को गए और बाहर आए क् अगर के गायार, magic. यह क्या हुआ मेरे साथ में? ऐसा कैसे हो सकता है? एक आवाज ही तो है, गहना ही तो है, यह मेरी रॉंटे क्यों खड़े हो गई? यह मेरी ऐसी हालत क्यों हो गई? क्या हो रहा है? होता है? क्रिकिट का मैच देख रहे हो, माहिंदर सिंग दोनी को, है भाई यह, आता है मैंड में? कि इस प्यूर मैजिक मन करता है बार बार देखने का, मन करता है, किसी ऑंट्रोपेनियोर को देख रहे होते हैं, बड़े लेवल पे बिसनस करते हुए, अंदर से क्या आवाज आती है? जैसे मेरे साथ होता था, जब मैंने नया-नया बिसनस स्थरू किया, तो उस टाइम पर जैसे ही मैं किसी भी सक्सेस्फुल ऑंट्रोपेनियोर की कहानी पढ़ता था, मतलब कि उनकी ऑटो बाते सुनता था, जो उन्होंने लिखा है सक्सेस के बारे में वो पढ़ता था, या उनके बिसनस को देखता था, कि कि किस तरह का वो बिस कर रहा है, मेरे से तो अपने घर में अपनी फैमली मैनेज नहीं होती, अपनी वाइफ मैनेज नहीं होती, बच्चे मैनेज नहीं होते, और यह हजारों लोग की टीम मैनेज कर रहा है, कर क्या रहा है, हजारों काम कर रहा है, कैसे कर पा रहा है, किसी इंसान के लिए कैसे प experience के बेस्पे आप सब को ये बात बोल सकता हूं और हो सके तो इसको अपने अंदर तक जाने देना कि मैजिक मैजिक नाम की इस दुनिया में कोई चीज नहीं है कोई चीज नहीं है मैजिक नाम की सिर्फ खेल है और हम सब और हम सब आप भी और मैं भी इस दुनिया में चाहिए कोई भी काम कर रहे हैं अलग-अलग फील्ड में अलग-अलग खेल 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 रहे हैं हम सब खिलाडी हैं अलग-अलग फील्ड के खिलाडी है बस फर्क क्या है किसी खिलाडी की observation powers थोड़ी सी कम develop हुई है विकि उसने उ उसकी observation power ज्यादा develop हो गई जिस वज़े से वो उन चीजों को देख पा रहा है जो और लोग देख करके भी नहीं देख पारे और वो उन चीजों को कर पा रहा है जो और लोग करना तो चाहते हैं लेकिन कर नहीं सकते हैं वह क्यों उसको देखे नहीं पारे हैं दूसा फर क् किसी खिलाड़ी की प्रैक्टिस थोड़ी सी कम है किसी की ज्यादा है किसी की बहुत ज्यादा है और किसी की बहुत ज्यादा है इतनी ज्यादा कि आप सपने में में नहीं सोच सकते हैं एक मैजीशन दो मिनिट की ट्रिक दिखाता है इसको देख करके लोग बोलते हैं भाई मेरी एक बात है जो अगर हो सके तो अपनी गांठ बांग लो कि अगर इस दुनिया में कोई भी काम है जो आप दिल से करना चाहते हो अपने अंदर से करना चाहते हो और उस काम को इस दुनिया में एक भी ऐसा इंसान है जो कर रहा है तो आप भी खेल खेल में उस काम को कर सकते कर दो